नमस्कार मैं कानग आप देख रहे हैं आज प्रकाश आए नज़र आते हैं आज की कुछ खाथ ख़बर पर चंडिगर्ड क्राइम ब्रांच को उस समय बड़ी कामयाभी हासिल हुई क्राइम ब्रांच की इंस्पेक्टर सत्विंदर और उनके टीम में चंडिगर्ड से गाडियां चोरी करने वाली गैंग को गिरत्तार कर लिया है आरूपियों से आठ गाडियां बरामद हुई है आरूपियों की पैचान सौनीपत के रहने वाले अक्षे उम्र 28, जैपाल उम्र 23 और राहूल उम्र 27 के रूप में हुई है पुलिस ने शनिवार को आरूपियों को अदालत में पेश कर तीन निन का रिमांड हासल किया है आरूपि कोड़ेट चिप का इस्तिमाल कर तीन मिनिट में गाड़ी को चोरी कर लियती थे इसके बाद गाड़ियों को एक लाग से डेड़ लाख रूपेवी बिहार में बेच देते थे पुलिस ने साथ गाड़ियां बिहार से बना मत की है पुलिस के अनिसार अक्षे के किलाफ चोरी के लगवग 32 और राजपाल पर 6 केस दर्श है उलिस को आरोपियों को गिरफतार करने में सीज़िवी कैमरे और तकनीकी सिस्टम से मदद मिली उलिस ने आरोपियों से 5 ब्रेजा, 1 सेलरीयो, रियाज और बुलेनो कार बरामत की है आरोपी बुलेनो कार पर फटजी नमर लगाकर चोरी करने आते थे चंडिकर क्राइम ब्रांच की टीम ने तीरों आरोपियों से पूस्ताज की और पूस्ताज के दोरांत सामने आया कि तीरों युवक मौज मस्ती और एश प्रस्ती के लिए चोरी की वारदात को अंजाम देती थे गारियां चोरी कर बंजाब, हर्याना, हिमाचन, यूपी, बिहार, उत्राखंड, नेपाल, राजिस्तान, अन्यकई राज्यों में जाकर एक सुपचास लाख में बेच देते थे बकड़े गए आरोपियों पर पहले भी कई आपराधिक मामले दर्जु है हर्याना में अवैद माइनिंग का दंदा बढ़ता जाना है, अवैद माइनिंग करने वाले को होसले यहां तक बढ़गे, कि देएसपी के उपर बंपर जड़ाने लगा है, बहुत खीद का विश्य है, इस तक ना कि मैं निजदा भी करता हूँ, प्रतो हर्याना सरकार से पूछना चाहते हूँ, 2018 में SIAJ ने रिपोर्ट दिती, कि कि 5,000 क्रोड रुपे का गो फाला है, जो माइनिंग का पैसा माइनिंग में जमा नहीं हो रहा हुआ है, जितनी हर्याने के अंदे टेंडर निकलते हैं, चाहिए हो केंदर सरकार के टेंडर हो, चाहिए हो हर्यान सरकार के लाम हो, माइनिंग का पैसा आलक से जमा होना चाहिए आज पचास हजार क्रोड के कम से कम मुख्यमंत्री कारियले या मंत्रियों के कारियले के निर्देश पे हर्याना सरकार के चुराई जा रहे है जो पैसा हर्याना सरकार के राजस्व के अंदर जमा होना चाहिए था वो ठेगेदार और लीडर मिलके खा रहे हैं, क्यों नहीं हर्याना सकार उनको पकारवाई करती है, क्यों इतना गुंडाराज बढ़ता जा रहा है कि DSP के उपर ट्रक चड़ा दिया जाता है, आज विधायकों को धम क्या मिलती है, जो सरकार अपने विधायकों को सुरक्षित नहीं रख सकती वो हर्याना के जंता को कैसे सुरक्षित है, मौके पर ही मौत हो गई है DSP के, बहुत कड़े सब्दों में मैं निंदा करता हूँ और जल से जल्द दोश्यों को ग्रफता करना चाहिए, और माइनिंग की सारी रकाव वसूल करके हर्याना सरकार के अंदर जबा होने के अपडेट्स वो बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन धबाना ना भूलें